आम को फलो का राजा कहा जाता है क्योंकि आम में धेड़ सारे विटामिन्स और मिनरल्स पाये जाते हैं इसलिए आम स्वाधिश्ट होने के साथ साथ फायरे मंद भी होता है दोस्तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे आम के बारे में अगर कोई महिला या पूरुश संतान प्राप्ती के लिए गोशिश कर रहे हैं और वो आम का सिवन करते हैं तो ये उनके लिए किस तरीके से फायदामन्द हो सकता है और किस तरीके से नुकसान दे साबित हो सकता है इस वीडियो में आप लोगों को तीन ऐसी खास बाते बताऊंगा जो आपको जरूर ध्यान रखनी है आगे पढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेश्टे वीडियो को लाइक करते हैं क्योंकि बाद में आप लाइक का न भूल जाते हैं लाइक करने के साथ साथ इसे फेस्बुक पर वट्सप पर जादा स्यादा शेयर करें ताकि और लोगों तक वीडियो पहुँचे और उनको भी जानकारी मिले फायदा मिले तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करेंगे इसके फायदों के बारे में नमबर एक दोस्तों आम में भरपूर मातरा में विटामिन सी होता है जो कि आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉंग करता है महिलाओं में एक क्वालिटी को इंप्रूव करता है और पुर्शों में इस पर्म क्वालिटी को इंप्रूव करता है नमबर दो आम में भरपूर मातरा में डायटरी फायबर पाया जाता है जो कि आपके digestion system को improve करता है आपके insulin को control करता है type 2 diabetes के risk को कौम करता है दोस्तों जिन मेलाओं को PCOD PCOS की समस्या है आपने देखा भी होगा डॉक्टर उनको metforming 500 की tablet देते हैं ताकि उनका insulin control में रहे लेकिन आम ये काम natural तरीके से कर सकता है नमबर 3 आम में भरपूर मातरा में बीटा केरोटीन पाया जाता है जो कि एक powerful antioxidant होता है और ये free radical damage को खत्म करता है दोस्तों महिलाओं में एक quality को खराब होने से बचाता है और पुर्षों में इस pump quality को खराब होने से बचाता है इसी के साथ साथ ही आपकी आँखों की रोशनी को भी बढ़ाता है नमबर 4 विटामिन A दोस्तों आम में भरपूर मातरा में विटामिन A पाया जाता है जो कि महिलाओं में सर्वाइकल म्यूकस के production को बढ़ाता है उसकी quality को इंप्रूफ करता है जैसे कि मैं आपको पहले भी अपनी विडियो से बता चुका हूँ कि अगर कोई महिला गर्ब धारन के लिए कोशिश कर रही है तो उसके शरीर में पर्याद मातरा में सर्वाइकल म्यूकस का होना जरूरी है सर्वाइकल म्यूकस जितनी ज़्यादा मातरा में होगा अगर वो आम का सेवन करते हैं तो उनको कार्बोइडरिट मिलता है जो कि उनकी बॉड़ी को एनरजेटिक रखता है नमबर छे, आम में भरपूर मातरा में डाइटरी फाइबर होने की वज़े से जब आप इसको खाते हैं तो आपका पेट आपको बराबरा महसूस होता है इससे आपको खाना खाने की इच्छा कम होती है जिन लोगों का वज़न जाता है फैट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए एक बेटर आप्शन हो सकता है क्योंकि इसको खाने के बाद जब आपकी खाने की च्छा कम हो जाएगी और आपका मेटबोरिजम बढ़ जाएगा तो आप आसानी से अपने वेट लॉस कर सकते हैं ये तो ही फायदों की बात अब मैं आपको तीन ऐसी खास बाते बताने वाला हूँ जो आपको जरूर ध्यान रखनी है नमबर एक दोस्तों आम की तासीर गर्म होती है इसलिए जब भी आप इसका इस्तेमाल करें इस्तेमाल करने से चार गंटे पहले इसे पानी में डाल करके रखते हैं जो मैलाएं गर्भ धरन के लिए कोशिश कर रहे हैं और ऐसे में अगर आप आम का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आपके इंप्रांटेशन फेल होने के चांसे बढ़ जाते हैं नमबर दो कैल्शियम कारबाइट मार्किट में जब आम की ज़्यादा डिमांड होती है तो उस डिमांड को पूरा करने के लिए आम को समय से पहले तोड़ लिया जाता है और उसको कैल्शियम कारबाइट से पका दिया जाता है कैल्शियम कारबाइट एक बहुत ही हानिकारक केमिकल होता है जो कि मैलाओं में POF यानि की प्रीमेच्योर ओवेरियन फेलियर का खत्रा बढ़ा देता है दोस्तों प्रीमेच्योर ओवेरियन फेलियर में मैलाओं के अंडे समय से पहले खत्म हो जाते हैं पीरेट साना बंद हो जाता है जिसको एक तरीकी से प्रीमिनोपॉस भी का जाता है वही पुर्शों में इसकी वज़े से स्पम लॉस हो सकता है इस चीस से बचाओ के लिए आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप पानी में आम को भीगाएंगे उसमें आप सोडियम बाइकार्बोनेट जिसको बेकिंग सोडा भी कहा जाता है वो जरूर डाल दे और उसके बाद आम को निकाल करके अच्छे तरीके से रगड रगड के धोले ऐसा करने से क्या होगा कि जो केल्शियम कारबाइड आम के उपर लगा होगा वो अच्छी तरीके से हट जाएगा और आप उसको फिर आराम से खा सकते हैं अगर किसी कारण से बेकिंग सोडा या सोडियम बाई कारबोनेट आपको नहीं मिलता है तो आप उसकी जगे पर नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आम में भरपूर मातरा में डाइटरी फाइबर होने की वज़े से कई बार इसको खाने से लूज मोशन पी लग जाते हैं जो कि उन महिलाओं के लिए बिलकुल भी ठीक नहीं है जो गर्ब धारण के लिए कोशिश कर रही है अगर किसी महिला का डाइजेशन सिस्टम कमजोर है और वो गर्ब धारण के लिए कोशिश कर रही है तो उनको ऐसी कंडिशन में आम का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए तो दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही उमीद है आप लोगों को मेरे द्वार दिखें जानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें जादा से ज़यदा शियर करें चैनल पर नए़ तो चैनल को सबस्क्राइब करें मिलते हैं एकले वीडियो में तान्यवाद